हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का। आज हम लोग राष्ट्रमंडल खेल 2022 के बारे में पढ़ेंगे। ये जो राष्ट्रमंडल खेल है इसका आयोजन बर्मिंघम इंग्लैंड में किया गया था। यह इसका बाईसवां संस्करण था, जिसकी शुरुआत 28 जुलाई को और समापन 8 अगस्त को हुआ था। उद्घाटन एवं समापन समारोह का जो आयोजन हुआ था वो हुआ था अलेक्जेंडर स्टेडियम में, ठीक है। और इसका जो शुभंकर था वो था पेरी द बुल, जिसके डिजाइनर एमा लू थे। जो आयोजन हुआ था इसका motto sport is the beginning था, याद रखेंगे स्पोर्ट इज द बिगिनिंग. और इस आयोजन में कुल बहत्तर देशों ने भाग लिया था, जिसमें 280 स्पर्धाएं थी और 20 खेलों का आयोजन किया गया था। भाग लेने वाले भारतीय एथलीटों की जो संख्या थी वो 210 थी। देखिए यहाँ पे 210 है, जिसमें पुरुषों की संख्या 106 और महिलाओं की संख्या 104। राष्ट्रमंडल खेल के जो वर्तमान महासचिव हैं इनका नाम है पेट्रिसिया स्कॉटलैंड क्यूसी, याद रखेंगे पेट्रिसिया स्कॉटलैंड क्यूसी। और उद्घाटन समारोह में जो भारतीय ध्वजवाहक थे उनमें पीवी सिंधु और मनप्रीत सिंह, मनप्रीत सिंह भारतीय हॉकी के कप्तान हैं। और देखिए समापन समारोह जो हुआ था इसमें जो ध्वजवाहक थे वे अचंत शरद कमल और निखत जरीन, याद रखेंगे। पूछा जाता है कि उद्घाटन समारोह और समापन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक कौन थे। अब आइए देखते हैं पदक तालिका को। तो पदक तालिका पर अगर नज़र डालते हैं तो इसमें पहले स्थान पर ऑस्ट्रेलिया है। ऑस्ट्रेलिया ने कुल 178 पदक जीते हैं, जिसमें सड़सठ स्वर्ण पदक, सत्तावन रजत पदक और चौवन कांस्य पदक। दूसरा स्थान इंग्लैंड का है। इंग्लैंड ने कुल एक सौ छिहत्तर पदक जीते हैं, जिसमें सत्तावन स्वर्ण पदक, छियासठ रजत पदक और तिरपन कांस्य पदक। भारत का स्थान यहाँ पे चौथा है। जी हाँ, भारत यहाँ पे चौथे स्थान पे है। भारत ने कुल इकसठ पदक जीते हैं। इकसठ पदक में बाईस स्वर्ण पदक है, सोलह जो है रजत पदक है और तेईस कांस्य पदक है। अब आइए आगे देखते हैं। आगे है कि भारत के लिए पहला पदक जो है वह संकेत महादेव सरगर ने जीता था, तो भारोत्तोलन में जीता था, जिसका वर्ग था पचपन के जी। तो ये जो संकेत महादेव हैं वह पहला पदक जीते थे राष्ट्रमंडल खेल में भारत के लिए। रजत पदक था, भारोत्तोलन में था, कितने केजी वर्ग में था? तो पचपन केजी वर्ग में था। और ये कहाँ के रहने वाले हैं? महाराष्ट्र के रहने वाले हैं। अगर वही बात किया जाए कि भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक किसने जीता, तो मीराबाई चानू ने जीता है। जी हाँ, याद रखेंगे मीराबाई चानू ने भारत के लिए पहला रजत पदक जीता था ओलंपिक में भी, और यहाँ भी इन्होंने पहला स्वर्ण पदक जीत लिया है। याद रखेंगे मीराबाई चानू, इनका संबंध किस राज्य से है? मणिपुर से है। और इन्होंने उनचालीस के जी भार वर्ग में यह पदक जीता है, भारोत्तोलन करती हैं। आइए देखते हैं आगे। आगे है, अगर भारत के लिए सर्वाधिक पदक की बात की जाए व्यक्तिगत श्रेणी में, तो शरद कमल जो समापन समारोह के ध्वजवाहक भी थे, तो इन्होंने टेबल tenis में कुल चार पदक जीते हैं। याद रखेंगे, राष्ट्रमंडल खेल 2022 में जो बर्मिंघम में आयोजित हुआ था, इसमें सर्वाधिक पदक भारत की तरफ से किस खिलाड़ी ने जीता है? तो शरद कमल टेबल tenis में कुल चार पदक जीते हैं। और वही कि कहा जाए कि भारत ने सर्वाधिक पदक किस खेल में जीता है, तो इसका जो सही जवाब होगा वो कुश्ती होगा। कुश्ती में भारत ने कुल बारह पदक जीते हैं, जिसमें छः स्वर्ण, एक रजत और पाँच कांस्य। याद रखेंगे, अगर सर्वाधिक पदक किस खेल में कहा जाए तो कुश्ती बारह पदक, छः स्वर्ण, एक रजत, पाँच कांस्य। और अगर सर्वाधिक पदक जीतने वाले खिलाड़ी व्यक्तिगत रूप से तो शरद कमल टेबल tenis में कुल चार पदक। अब आइए आगे देखते हैं। सबसे कम उम्र के भारतीय एथलीट में अनाहत सिंह थे, जिनका उम्र मात्र चौदह वर्ष था और यह कौन सा खेल से जुड़े हुए हैं? तो स्क्वैश, ठीक है। और वहीं अगर बात किया जाए सबसे उम्रदराज भारतीय एथलीट तो सुनील बहादुर, जिनका उम्र पैंतालीस वर्ष था और ये लॉन बॉल्स खेलते हैं, ठीक है ना। आइए आगे देखते हैं। सर्वश्रेष्ठ एथलीट का डेविड डिक्सन पुरस्कार किसे दिया गया? तो दोस्तों सर्वश्रेष्ठ एथलीट का डेविड डिक्सन पुरस्कार जो है वो तियान वेई फेंग को दिया गया है। टेबल tenis कहाँ से है? तो सिंगापुर। याद रखेंगे, सर्वश्रेष्ठ एथलीट का डेविड डिक्सन पुरस्कार राष्ट्रमंडल खेल 2022 में किसे दिया गया? तो तियान वेई फेंग को। किस देश से है? तो सिंगापुर। कौन सा खेल? Table tennis. अब हम लोग बात कर लेते हैं, इससे पहले जो राष्ट्रमंडल खेल आयोजित हुआ था जो गोल्ड कोस्ट में हुआ था, यह इसका इक्कीसवां संस्करण था। तो आपसे पूछा जा सकता है कि राष्ट्रमंडल खेल जो कि इक्कीसवां संस्करण वाला 2018 में कहाँ आयोजित हुआ था? तो गोल्ड कोस्ट। गोल्ड कोस्ट कहाँ है? ऑस्ट्रेलिया में है, ठीक है। आइए आगे देखते हैं। अब जो है कि तेईसवां जो होगा, अभी तो बाईसवां हुआ है बर्मिंघम में, तो तेईसवां कहाँ होगा? तो दोस्तों तेईसवां भी विक्टोरिया में होगा, जो कि ऑस्ट्रेलिया में ही है। तेईसवां राष्ट्रमंडल खेल कब होगा? चार साल के बाद होता है। अभी बाईस में हुआ है तो छब्बीस में होगा। विक्टोरिया कहाँ है? ऑस्ट्रेलिया में। विक्टोरिया एक प्रांत है जिसकी राजधानी मेलबर्न है, ठीक है। तो तेईसवां राष्ट्रमंडल खेल ऑस्ट्रेलिया में होगा। अगर बात किया जाए प्रथम राष्ट्रमंडल खेल कहाँ हुआ था, तो प्रथम राष्ट्रमंडल खेल 1930 ईस्वी में हुआ था कनाडा में। कनाडा के हैमिल्टन में हुआ था 1930 ईस्वी में। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है स्टैटिक रूप में कि प्रथम राष्ट्रमंडल खेल कहाँ हुआ, तो कनाडा में हुआ। तो एक प्रश्न और यहाँ पे बनता है साथियों कि क्या भारत ने कभी राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन किया है? तो जी हाँ, भारत ने 2010 ईस्वी में राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन किया था, दिल्ली में किया था। और भारत राष्ट्रमंडल खेल में कब भाग लिया? तो भारत ने पहली बार राष्ट्रमंडल खेल में 1934 ईस्वी में भाग लिया था। ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, याद रखेंगे। तो दोस्तों इस तरह से हम लोगों ने speedycurrentaffairs से राष्ट्रमंडल खेल 2022 को कवर करने का प्रयास किया है। उम्मीद करते हैं आपके लिए वीडियो फायदेमंद होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें। चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेंगे। धन्यवाद।